तो हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल कैट केम एक्सपर्ट में तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से हम सॉलिड वक में शेल कमांड का यूज करते हैं तो यहां पर मैंने एक 3D सॉलिड लिया हुआ है तो इसी को हम शेल करेंगे शेल य का चलते से वह आपने यहां पर कर लेना है तो छोलिए मैं इसे यहां पर फिकनस देता हूं नौ से प्रिटन थेखने हैं तो इसके प्रिवियू मिल चुका है इसके बाद मैं सिधाइं यहां पर टीक वाले बटन पर क्लिक कर दूँगा तो जैसे बाद मैं सही थे हमारे जो थिकनेस यहां यहां पर अप्लाई हो चुका है यहां पर अंदर की तरफ है अग्र मैं इसे और और करना वो हमारे piece के बाहर की तरफ जाने की जो उसकी wall thickness होगी वो बाहर की तरफ apply की गई है तो चलिए अब मैं आपको next option के बारे में बता देता हूँ तो यहाँ पर मैं इसे back कर लूँगा back करने के बाद यहाँ पर एक और option दी गई है जो कि multi thickness setting की option है तो मान लीजिए इन 4 face में से आपने किसी एक face को अलग thickness प्रवाइड करवानी है तो आपने जस उस face को select कर लेना है select करने के बाद आप जितनी भी thickness उस face को देना चाते हो उतनी thickness आपने यहाँ पर fill कर लेनी है तो value fill करने के बाद आप preview में देख सकते हो क्योंकि उसकी जो thickness है वो यहाँ पर बढ़ गई है क्योंकि यहाँ पर मैंने जो thickness इसको दिए वो 20 mm दिए बाकि सारी walls की जो thickness थी वो 8 mm थी तो यह थी हमारी shell command आपको वीडियो कैसी लगी मुझे निचे कमेंट करके जरूरता है और वीडियो को लाइक कर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा धन्यवाद बाकि टूलेग पर अूलेग जा झालेगा मुझे हुथ यह हमेरगी कर सो का उर यहाँ जिए chang ⁮ूले nesak